तो नवश्कार अव्रेडेश हुआggा हैasto की तो दौस्तो वीडियो बहुत ज्यादा खास हुने वाले क्योंकि कुछ नहीं मागों के साथ है इस ट्रेन के चलने से कितना फायदा होगा सब को जानेंगे ना दोस्तो आपकी इस वीडियो में तो चलिए फड़ फड़ वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तों आपको बदा दे चलो कि यसी कि आपनों थबने पहले ही पढ़ा होगा कि यहां पर मैं बात करने वाला हूँ ओखा नाथ द्वारा ट्रेन की मार की परिप्रतन को लेकर ट्रेन ओका से आती है एहमदबाद में रुखती है फिर दोस्तों यह ट्रेन जोए निकल जाती है सिधा दुफरी तरफ मतलब नाथ द्वारा के लिए बट इसका रूट को चिंज किया जाता है तो फायदा जोए काफी आता होगा और इसमें कौन-कौन से रूट से ट्रेन निकलेगी और कितना स्टॉपज ले सकती है और कब तक ले सकती है सबको चान सकते है वीडियो के माध्यम पे तो देखे दोस्तों यह ट्रेन है ना कि उखा से निकलकर या तो नात द्वरा जाते समय भी हमदाबाद में लगभऔ 15 मिट कर ड़िए या थो नात द्वार सी ऊखा की तरब जाते समय भी 15 मिल्ट के स्टापिज लेती है एहम्दाबाद में अब इस वह अगर सौटेस्ट रूट की बात जले है तो भारते लिए अक्सर इस ट्रेनों को लेकर सौटेस्ट रूट की तलास करता है अगर मैं वर्थमान में बात करो संचालें को लेकर तो ट्रेन का जो सीधा- ट्रेन निकल जाती है ना रतलाम नीमच के राफ्ते चित्तवडगड के राफ्ते ट्रेन जली आती है नाथ द्वाला यह एक लीगल रूट है जिस पर अभी वर्तमान में गाड़ी चलाई जा रही है परंतुगर मैं आपको बताओ कि अगर इस ट्रेन कोई इसको तो सिंचा प्लेटफॉर्म नमपर नौ पर तो काल चल रहा है पर दोस्तों 6-7-8 यह जो तीन प्लेटफॉर्म में 6-7-8 यहां पर लगभग 15 मिट पर गाड़ी रुपती भी है तो यह 15 मिट पर ना लोकोरी वर्चर करा कर ट्रेन का जो डबबा है इसको चेंज करा कर उसको जो है यहा पर सर्वे कार की शुरुबात हो रही है रेलवे सर्वे कर रहा है किसली कर रहा रहा है क्योंकि इस रूट कर जो यह तो डबलिंग करवाना है अब असरवा और हिम्बत नगर के सेक्षन की बात करो तो दोफ्तों जो अलग अलग विचारधारी निकल कर आती है पहले अगर अब जो विचारधार आए कि जो विश्टन रिल्विक अंतरगत में शर्वा से लेकर हिम्बत नगर का सेक्षन आता यहां पिलेक्ट्रिफिकेशन के लिए तेंटर निकला है अभी और सर्वे को लिए को मतलब डबलिंग का सर्वे को लेकर भी तैयारिया जो यह विश्टन रहेगा कि ओखा से ट्रेन आएगी एहमदाबाद में पंदर में इसको जो है इसका इंजन को चेंज कर लिया जाएगा उतना सवे काफी है उसके बाद में इसको असर्वा लेके जाए जाएगा सब्दाग ग्राम होते हिम्मत नगा टूंगरपुर होते हुए फिर बीच में जो और भी जाता है तो कोई जो है बड़ा हर्ज नहीं होगा क्योंकि दोस्तों वैसा भी तो आपका काफी समय तो इस रतलाम और जो गोध्रा वाला से नहीं होगी तो आप लोग भी अपने फाजेशन को जोड़ों से शियर कीजिएगा फिलाल जैसी कि मैंने एक और चीज क सर्वे करवाने के लिए यहां पर उन्होंने अपने तयारियों को शुरुबात दे दिया है बार ही आती है यहां पर नौर्थ विष्णा रिल्वे की क्योंकि दोस्तों दोनों के सैमेदी से जब रूट पर यहां पर डबलिंग कार करवा जाएगा तो रूट पर आवा गमन की वह शुरूट से जुए तय होने लगेगा फिलाल आप लोग अपने माध्या फिक कमेंड करके जुरू से बताईएगा वीडियो के धन्यवाद मिलते हैं नई वीडियो के साथ में लगतार इंट्रेसिंग टॉपिक के साथ में तब तक के लिए जय हिन बाबाए एबरिब के लिए तक के अवीड़त तक के सबेटे